पहले ये समझिए कि खपत को हमने आंका कैसे। तो हुआ क्या कि हमारे जो 250 सवाल थे इसमें सर्वे में हमने 28 एसेट्स को लिस्ट किया। इस एसेट्स में सीलिंग फैन से लेकर एलपीजी स्टोव से लेकर एलपीजी स्टोव के अलावा कलर टीवी से लेकर टू व्हीलर से लेकर कार से लेकर रेफ्रिजरेटर से लेकर हर चीज थी जो हमने इसमें शामिल की, 28 एसेट्स को निकाला। अब हमने ये माना कि जिन परिवारों के पास चार बेसिक एसेट्स हैं, चार बेसिक एसेट्स में क्या क्या, बिजली का कनेक्शन हो, पंखा हो, एलपीजी स्टोव और एक मोबाइल फोन हो, फीचर फोन हो चाहे स्मार्टफोन हो, एक मोबाइल फोन हो, ये चार बेसिक थी। इनमें जब तीन चीजें और जुड़ गई, कौन कौन सी, टू व्हीलर, रेफ्रिजरेटर और कलर टीवी, तो हो गई सात। इसको हमने माना ये कंफर्ट है, यानी कि ठीक ठाक जीवन जी रहा है, इससे पहले वाला तो बेसिक जी रहा है। और इसके ऊपर अगर तीन और जुड़ जाएं, कौन कौन सी, कार आपके घर आ जाए, एसी आपके घर में लग जाए और वॉशिंग मशीन से कपड़े धुलने लगें, अगर ये तीन चीजें आप और जोड़ दिए तो हम ये मान लेंगे आप लग्जरी कर रहे हैं, लग्जरी से अपना जीवन स्तर जो आपका है वो लग्जरी वाले सेगमेंट में आ जाता है। अब आप इनका नतीजा देखिए, भारत में 44% परिवार ऐसे हैं जो केवल बेसिक पूरा कर रहे हैं, बेसिक लेवल पर जी रहे हैं, यानी कि जिनके पास चार संपत्तियां हैं जिन्होंने जिन्होंने अर्जित कर रखी हैं। तिरपन प्रतिशत परिवार ऐसे हैं जो कंफर्ट लेवल में आते हैं, तिरपन फीसद, यानी कि अगर आप इन दोनों को जोड़ लें तो सत्तानवे फीसद परिवार भारत के ऐसे हैं जिनके पास सात या इससे कम एसेट्स हैं। और केवल तीन प्रतिशत परिवार, केवल तीन प्रतिशत परिवार ऐसे हैं जो लग्जरी सेगमेंट में आते हैं, यानी कि जिनके पास दस या उससे अधिक संपत्तियां उन्होंने अर्जित कर रखी हैं। अब आप अगर सीधी सी बात है, इनकम जिनकी कम होगी वो बेसिक में ज़्यादा होंगे, कंफर्ट में ज़्यादा होंगे, और जैसे जैसे इनकम बढ़ेगी आप लग्जरी में ज़्यादा हो जाएंगे। अंशुमान सर, पहला सवाल आपसे, तीन प्रतिशत परिवार ही केवल लग्जरी, और लग्जरी भी सर मुझे लगता है वर्ड कहने में ज़्यादा भारी लग रहा है, लेकिन दस एसेट्स अट्ठाईस में से हो जाना कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। क्या बताता है खपत का ये आंकड़ा भारत की अर्थव्यवस्था के बारे में?
शुभम, भारत ये दूसरा हिस्सा था जिसमें हमने ये समझने की कोशिश की कि लोग कैसे कमाते हैं और उसके साथ हमारे लिए ये भी जानना जरूरी है कि लोग कैसे खर्च करते हैं।
खर्च करते हैं।
खर्च करना दो वजह से महत्वपूर्ण है अर्थव्यवस्था के लिए। हमारे आपके खर्च से ही देश की अर्थव्यवस्था चलती है। भारत दुनिया की उन चुनी हुई बड़ी अर्थव्यवस्थाओं में है जहां सरकार विकास नहीं लाती, हमारा आपका खर्च विकास लाता है। हमारे जीडीपी में साठ से पैंसठ फीसदी हिस्सा हमारे आपके कंजम्पशन स्पेंडिंग का है। हम जो खरीदते हैं, जो खाते हैं, जो पहनते हैं, उससे देश को राजस्व भी मिलता है, डिमांड भी मिलती है और रोजगार भी मिलते हैं। इसलिए ज़रूरी था कि हम अगर देश के पर्सनल फाइनेंस का, का सर्वेक्षण करें तो हम जानने की कोशिश करें कि लोग कैसे खर्च कर रहे हैं। दूसरी चीज़ ये कि इस पूरे ढांचे में, इस पूरे पूरे हिस्से में हमने जिन 28 सेवाओं, सुविधाओं को, जिन्हें कि सर्वे की भाषा में एसेट्स कहा जाता है, इनमें वो सेवाएं भी हैं, इसमें ब्रॉडबैंड कनेक्शन भी है, इसमें ऑटोमोबाइल भी है, इसमें बाकी सुविधाएं भी हैं, हमने उनको शामिल किया जिससे कि हम ये समझ सकें कि लोग अपने जीवन स्तर को बेहतर करने के लिए कैसे आगे जाते हैं।
इस आंकड़े से हमें दो महत्वपूर्ण तथ्य मिलते हैं। वो तथ्य हम महसूस करते हैं, पर अभी तक हमारे पास उनके लिए शायद उतने स्पष्ट आंकड़े नहीं थे आलोक जी, जो हमारे सामने आते हैं। पहला तथ्य तो हम ये महसूस करते हैं, इस आंकड़े को अगर आप करीब से देखें, और मैं कहूँगा अपनी टीम से कि वो आंकड़ा दोबारा दिखाएँ जो कि कंजम्पशन और इनकम के पैटर्न का आंकड़ा है। अगर हम उस आंकड़े को दोबारा देखें तो हमें दिखाई देगा कि भारत में जैसे जैसे आय बढ़ती जाती है, जिस जिस तरह से लोगों की आय बढ़ती जाती है, ठीक उस तरह से भारत में लोगों का आपका निवेश का खर्च बेसिक से बढ़कर, इस आंकड़े को अगर हम करीब से देखें, अगर भारत में जैसे जैसे आय बढ़ती जाती है, लोगों का खर्च, जैसे सत्तर फीसदी लोग न्यूनतम आय वाले जो परिवार हैं, जो पंद्रह हजार रुपए के आसपास की इनकम वाले लोग हैं, वो बेसिक्स पर उनकी उनके खर्च रहते हैं।
जी।
लेकिन जैसे ही आप अगले स्तर पर जाते हैं, ऊपर के स्तर पर जाते हैं, आपको दिखाई देगा कि भारत में लो मिडिल इनकम क्लास की की स्पेंडिंग या खर्च बढ़ता जाता है कंफर्ट की सुविधाओं पर। तो जैसे ही पंद्रह से पैंतीस हजार वाला रेंज शुरू होता है आय का, उस रेंज में जाते ही हमें ये दिखाई देता है कि लोग अपनी ज़िंदगी थोड़ा बेहतर करने पर खर्च करना शुरू कर देते हैं।
बिल्कुल।
और इसलिए जब इसके बाद हम जैसे ही ऊपर पैंतीस से पचास हज़ार के इनकम रेंज में जाते हैं और पचास हज़ार से ऊपर के इनकम रेंज में जाते हैं, तो आपको एक बहुत बड़ा जंप दिखता है। हम उस आंकड़े को, शीट को दोबारा चाहेंगे दिखाया जाए स्क्रीन के ऊपर जिस जिस पर हम चर्चा कर रहे हैं। अगर इस फर्क को हम ध्यान से देखें उस शीट को, तो आपको दिखाई देगा कि एस्पायरिंग क्लास जो पंद्रह हजार रुपए वाला है वो केवल तीस परसेंट लग्जरी जुटा पाता है, सत्तर परसेंट उसकी जिंदगी उन चीज़ों पर खर्च होती है, हाउस होल्ड इनकम खर्च होती है जहां उसे काम चलाना है, उसके पास एक मोबाइल फोन हो जिससे उसको कुछ काम मिल जाए या बाकी चीज़ें।
कंफर्ट जुटा पाता है। जी।
लेकिन जैसे ही ये पैंतीस हजार का सर आलोक जी लेवल क्रॉस करते हैं, वैसे ही लग्जरी पर एक्सपेंडिचर दो, दो परसेंट से बढ़कर आठ परसेंट और ऊपर छब्बीस परसेंट हो जाता है। यह भारत के कंजम्पशन पिरामिड की तस्वीर है और ये ये बताता है कि भारत का जो प्रमुख उपभोक्ता क्लास है, जिसके ऊपर सब कुछ सारा दारोमदार है देश की अर्थव्यवस्था को चलाने का, टैक्स देने का, वो कितना सीमित और कितना छोटा है। तो जब हम ये बहसें बराबर सुनते हैं कि भारत में दस करोड़ उपभोक्ता हैं, ग्यारह करोड़ उपभोक्ता हैं, तो हमें हमने उसको समझने के लिए इन अट्ठाईस सेवाओं से समझने की कोशिश की। और इसलिए भारत में सरकारें सबसे ज़्यादा टैक्स उन चीज़ों पर लगाती हैं जो ज़िंदगी बेहतर करने वाली चीज़ें हैं। यानी आपको, आप जैसे जैसे ज़िंदगी बेहतर करने की चीज़ें जुटाने की कोशिश करते हैं, टैक्स का लेवल बढ़ता जाता है। भारत के जीएसटी के ढांचे में भी वही चीज़ें ऊपर के टैक्सेशन ढांचे में आती जो आपकी ज़िंदगी को सुविधाजनक या बेहतर बनाती। इसकी वजह यह है कि भारत के उपभोक्ता और या खर्च करने की क्षमता वाले लोग इतने सीमित हैं कि वो अधिकांश टैक्स उन्हीं से वसूला जाता है, अधिकांश वजह से। और इसे छोटा परिवार, ये जो छोटा समूह है भारत के उपभोक्ताओं का, ये एक बार एक दो कंपनियों के के डूब जाने से मोनोपोलीज का शिकार हो जाता है और इसी में दो तीन कंपनियां पूरे बाजार पर कब्जा कर लेती। ये हमें भारत के कंजम्पशन पैटर्न के बारे में ये जानकारी मिलती है। और यहां से हमें एक सूझ भी मिलती है कि यदि भारत में सबसे निचले क्लास की इनकम में थोड़ी सी भी बढ़ोतरी हो जाए तो वो अपने पहला खर्च अपनी जिंदगी को सुविधाजनक बनाने पर करता, वो सीलिंग फोन, सीलिंग फैन से आगे बढ़कर अपने लिए घर के लिए कूलर खरीद सकता है।
करता है।
और यहां से वो डिमांड का मल्टीप्लायर शुरू होता है लोग जी, जिस डिमांड के मल्टीप्लायर की बहस हम पिछले कई सालों से सुनते चले आ रहे हैं कि भारत में नीचे से डिमांड क्यों नहीं आती। और अभी जब हम दिवाली का मौसम से बाहर निकले और कंपनियां रूरल डिमांड न होने की शिकायत कर रही, तो उनके लिए आंकड़ा समझना ज़रूरी है कि भारत में सीधे सीधे तौर पर ज़िंदगी बेहतर करने की ज़रूरतों का सीधा हिस्सा लोगों के परिवार की अपनी इनकम से है।
इनकम। आलोक सर, आपसे सवाल कि क्या यही वजह है कि अगर आप देखिए जब तक ये आय नहीं बढ़ेगी, खपत नहीं बढ़ेगी, तब तक चाहे कैपेक्स की बात हो, जॉब की बात हो, सारी आ, सारे चौराहे यहीं आके मिल जाते हैं?
देखिए, आप और हम अक्सर रोज़ एक डिबेट का रोना रोते हैं कि कैपेक्स यानी कंपनियां अपना पूंजीगत निवेश क्यों नहीं बढ़ा रही हैं। अब सवाल है कि बिजनेसमैन क्यों नहीं बढ़ा रहे हो, वो धंधे को समझते हैं, वो आपसे हमसे ज़्यादा समझते हैं कि डिमांड उनको अगर बढ़ती हुई दिखाई देगी तो उधार ला के शेयर इशू करके वो कैपेक्स बढ़ाएंगे।
जी।
अभी दिक्कत ये हो जाती है कि वो कैपेक्स बढ़ा दें और डिमांड जनरेट ना हो पाए, क्योंकि कोविड के बाद एक दूसरी शंका जो पहले बनी रहती थी कि साहब डिमांड आएगी या नहीं आएगी। इस वक्त आप अगर अखबार देखें आर्थिक, तो मतलब एक अद्भुत तरह की खबरें मिलती हैं कि लग्जरी कार्स की डिमांड बहुत तेज़ी से बढ़ रही है, लेकिन हमें यह भी खबर मिलती है साहब कि मनरेगा में भी अभी डिमांड कम नहीं हो रही है, लोग वहाँ भी जाके काम करना चाह रहे हैं।
जी।
तो मुझे ऐसा लगता है कि सरकार को, नीतिगत निर्धारकों को देर सवेर ये काम करना पड़ेगा कि जो हमारा युगांडा है वो कन्वर्ट हो मलेशिया में, और वो एक सिर्फ अस्तित्व संघर्ष से थोड़ा सा ज़्यादा ऊपर जाएं।
मलेशिया में, बिल्कुल। बिल्कुल।
और अस्तित्व संघर्ष से ज़्यादा ऊपर जाने का ताल्लुक दो हिसाब से बनता है कि एक तो इनकम और एक तो एसेट्स। इनकम बढ़े, लेकिन साहब वो कमा के भी जहाँ पैसा लगा रहे हैं, थोड़ा सा उसको लेके भी सोचने की ज़रूरत है भाई कि अगर उनको समझाया जाए जोखिम क्या है, प्रॉब्लम क्या है, एक हिस्सा आप अगर लगा दें स्टॉक समझा के stock market में, तो उनके रिटर्न्स डेफिनेटली बेहतर होंगे, तो कल को जो एसेट्स क्लास का जो उनका रिटर्न आएगा वो भी ठीक ठाक आएगा। इस पर एक बड़ी परियोजना पे काम करने की ज़रूरत है। एक इसमें समझने की ज़रूरत और है कि 140 करोड़ का जो अपना आबादी का स्केल है, जैसे मैं समझता हूँ 140 करोड़ का मान लो तीन परसेंट भी हमने मान लिया साहब लग्जरी है, तीन परसेंट होता है 4.2 करोड़।
जी।
ये 4.2 करोड़ 10 न्यूजीलैंड, 10 सिंगापुर और 2 ऑस्ट्रेलिया से बड़ा है।
जी।
जब हम ये चिंता करते हैं साहब कि डिमांड नहीं हो रही फिर भी बहुराष्ट्रीय कंपनियां आ रही हैं, तो मुझे लगता है कि उनको दिखाई ये पड़ रहा है कि 4.2 परसेंट को ही अगर हमने कैटर कर लिया तो हम अपना महंगी कार, महंगी घड़ी बहुत धुआंधार बेच पाएंगे।
जी। जी। जी।
तो मैं तो ऐसा फील करता हूँ कि भारतीय अर्थव्यवस्था की स्टडी कोई एक देश की स्टडी नहीं है, एक पूरे उपमहाद्वीप की स्टडी है जिसमें <laughs> अमेरिका, मलेशिया और युगांडा सारे सब शामिल हैं।
जी। बिल्कुल। सारे शामिल हैं।
और लेकिन असली जैसे आप कहें कि जिस दिन हम बहुत गर्व से कहेंगे कि हम पांचवी अर्थव्यवस्था हैं, तीसरी अर्थव्यवस्था है और हमारे पास वाकई ऊपर से लेके नीचे तक हर एक के पास मिनिमम लग्जरी की व्यवस्था, वो तब कह पाएंगे जब हम अपने नीचे वाले सर्किल को, नीचे वाले तबके को वहाँ लेके आए। जब हम ये कहें कि साहब ये एवरेज जो इनकम है ना, ये हाउस होल्ड की तेईस हज़ार नहीं है, कम से कम एक लाख है, तब आप देखेंगे तब हम, हम <laughs> तब बढ़ेगी जी।
जी। एक लाख है, तब अब बात आगे बढ़ेगी। बिल्कुल। तो अगर अब आपको व्हाट्सएप पे कोई संदेश आए और लिखा हो उसमें कि 140 करोड़ के हम उपभोक्ता हैं और बड़ा देश है, तो उसको बताइएगा कि 10 करोड़ ही ऐसे यूजर्स हैं जो लग्जरी जैसी चीज़ों को खर्च कर सकते हैं, कमा सकते हैं या उनको खरीद सकते हैं। और आप चाहें तो ये Money9 के सर्वे का स्क्रीनशॉट भी उसमें लगा दीजिएगा, ग्रुप पे आपकी भी बल्ले बल्ले हो जाएगी। अब आगे बढ़ते हैं, हमने कमा लिया, हमने खर्च कर लिया। चलते चलते हाँ आपको ये भी बता दूं कि ये तो नेशनल बात हो गई। अब आप ये जानना चाहेंगे कि हमारे राज्य में स्थिति क्या है। तो भारत में बेसिक यानी कि चार जो एसेट खरीदते हैं एस्पायरिंग क्लास, वो कहाँ पर सबसे ज़्यादा हैं? तो वो सबसे ज़्यादा हैं बिहार में, झारखंड में, वेस्ट बंगाल और असम में। ऊपर से तीन राज्य ये हैं जिनमें सबसे ज़्यादा लोग एस्पायरिंग क्लास में हैं, पंद्रह हज़ार से कम कमाने वाले और लग्जरी पे सबसे कम खर्च करने वाले। जबकि लग्जरी में सबसे ज़्यादा खर्च करने वाले राज्य कौन से हैं? तो उसमें महाराष्ट्र है, उसमें दिल्ली है। ये राज्य ऐसे हैं जो सबसे ज़्यादा लग्जरी पर खर्च कर रहे हैं। ये टेबल आपके सामने पूरे स्टेट का, आप इसमें अपना स्टेट ढूंढिए और समझिए कि आप जिस राज्य में रहते हैं वहां खपत का पैटर्न कैसा है। अब आते हैं अंशुमन जी, आप कुछ कह रहे हैं।
हाँ, इसमें एक चीज, इस आंकड़े को आप ध्यान से देखिए और इसलिए आपको ध्यान से इस आंकड़े को करीब से देखेंगे तो आपको दिखाई पड़ेगा कि भारत में किन चीज़ों की बिक्री सबसे ज़्यादा होती है इस एसेट के प्रोफाइल में। भारत में मोबाइल फ़ोन इतने ज़्यादा क्यों बिकते हैं, उसमें भी सस्ते मोबाइल फ़ोन इतने ज़्यादा क्यों बिकते हैं? क्योंकि सस्ता मोबाइल फ़ोन भारत की और ये भारत की मोबाइल क्रांति इतनी तेज़ी से क्यों फैली? क्योंकि वो लोगों की बेसिक ज़रूरतों में जाकर शामिल हो गई थी और उस बेसिक ज़रूरतों के कारण भारत में एक बहुत बड़ा हिस्सा मोबाइल पेनिट्रेशन के मामले में डबल हो गया, यानी लोगों के पास दो तक मोबाइल हो गए। ये इस बात को समझना जरूरी है। और दूसरी चीज़ जो बात शुभम ने और आलोक सर ने संकेत किया लग्जरी और कंजम्पशन के पैटर्न का, अभी हम लग्जरी के उस लेवल पर हैं ही नहीं। हमने तो इसे भारत के संदर्भ में लग्जरी के तौर पर प्रमाणित किया। बहुत सारे लोग सवाल पूछेंगे कि जो 28 एसेट्स हैं उसमें कार होना और बाइक होना लग्जरी कैसे हो जाएगा? लग्जरी की तो उनकी परिभाषा कुछ प्लूटोक्रेट्स वाली है कि आपके पास प्राइवेट जेट होना चाहिए और आपके पास आप, आपके पास ह्यूज पेंट हाउस होना चाहिए, पर हम भारत की तुलना में ये लग्जरी है। और आज भी भारत में एनएफएचएस का सर्वे हमें बताता है कि 12 लोगों में से 12 परिवारों में से केवल एक परिवार के पास कार है। और हम भारत में कारों की ओनरशिप का जो मौजूदा स्तर है वो अमेरिका में 1950 में हासिल हो चुका था। तो इसलिए हम अपनी भारत की भारत की अपनी अर्थव्यवस्था के बुनियादी स्तर पर इस पिरामिड को, इस पैटर्न को समझें तो हमें समझ में आता है कि भारत में पोटेंशियल कितना है। ये सवाल ये बताता है कि यदि हम इनकम लेवल में थोड़ी बढ़ोतरी कर दें सर, इनकम लेवल में अगर हम बीस हजार रुपए महीने भी, पंद्रह हजार रुपए भी महीने भी एक परिवार की आय बढ़ा दें तो वो परिवार तत्काल कुछ ज्यादा सीलिंग फैन खरीदने लगेगा, कुछ ज्यादा कूलर खरीदने लगेगा, कुछ बेहतर घर का रंग रोगन करा लेगा। और ये जो मल्टीप्लायर होकर डिमांड में सामने आएगा ये भारत की जीडीपी ग्रोथ ग्रोथ के पोटेंशियल को बढ़ाएगा। ये आंकड़ा समझने के लिए मैं बताता है।